सब्सक्राइब नाव एंड प्रेस्ट बेल आइकन नेवर मिसन अपडेट अपका आज के एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो में दोस्तों आज का वीडियो शुरू करने से पहले आप सब को गरतंत दिवस की हार्दिक शुक कामना है हाला कि 26 जनवरी कल है लेकिन मैं आज सब्सक्राइब अप्लोड करता क्यूंकि संडेक दिन क्या हूता कि थोड़ा भी संडेक दिन वीडियो नहीं अपलोड खोल कि मैं अपने चारे सोचल मेडिया आउंटसे आप जरूर विश्च कर दोंगा गरतंते उसको क्या होता है 26 जनवरी 1950 को हमारे देश में संभिधान लागू को किया गया था है यानि 26 जन्वरी को मनाया जाता है तो आपको गड़तंत दिवस की हार्दिक सुपकामना एडवांस में इस शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट की हुए आज के इस वीडियो को वीडियो पसंद आ है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना अगर आज चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर ले न क्योंकि मैं रोजाना ऐसी आपको वीडियो लेके आता रहता हूं तो दोस्तों आज हुआवे ने फाइनली अपना नया फिटनिस मैंड इंडिया में लांच करे दिया है जिसका नाम है हुआवी बैंड फॉर आपको बता दो इसकी सुरुवाती कीमत जो रखी गई उन्निस तो निन्यान बे रुपई रखी गई यह एक कॉमर्स वेबसाइट फ्लीप कार्ट एंड हुआवी के ओफिसल वेबसाइट में ऑनलाइन सेल के लिए उपलब्ध हो जाएगा यह चल द इसमें दिया हाला कि बैंड फाइब से मिलता जुलता ही है कुछ इसके फीचर तके तो आज की वीडियो में मैं बात करूंगा इसी हुआ भी बैंड फॉर के बारे में और यह कब अवेलबल हो जाएगा सेल के लिए यानि कब हमें से पर्चेश कर सकते हैं और किस तारीक से और कहां से पर्चेस कर सकते हैं क्या इसके फीचर से क्या यह मीग बैंड फाइब या हुआ भी कि अपने खुद बैंड फाइब को कंपटीटर टकर दे सकता है यह नहीं दे सकता है इन्वे दोस्तों सुरू करता है सबसे पहले बात करते हैं इसके लाउंच ऑफर के ग्रेडियन ब्लाइक ब्लू और औरेंज कलर पर अवेलबल है अगर वहीं फीचर्स की बात डाले तो अगर हुआ बैंड फॉर फीचर्स की और बढ़े तो इसमें 0.39 की एक LCD कलर टच स्क्रीन दी गई है जो आपको बता दो जिसका स्क्रीन रेजुलेशन के अगर तरह बढ़े तो 160 इंटू 80 का एक पिक्सल रेजुलेशन है अगर इसमें क्या होता कि इसमें 8 बिल्ट-इन कस्टमाइज क्लॉग फेसे भी अवेलवल है आला कि कमपनी एक क्लेम भी करते हैं कि आप हमारे एक ओफिचल हुआ भी वाच फेसे स्टोर से आप 66 वाच फेस डाउनलोड कर सकते हैं इसमें अप के माधयम से है तो यानि कि इसमें आप time to time बेतरी ना वाच फेस लगा सकते हैं हाला कि कमपनी ये भी कह रहे हैं कि इसमें आप कस्तमाइज भी कर सकते हैं अगर आगे फीचर्स की की बात करूँ तो इसमें साइद 9 intelligence mode को support करते है जैसे कि इसमें outdoor run, indoor run, outdoor walk, indoor walk, outdoor indore cycling yana ki free training वग्यरा जैसे और इसमें loading machine खासबत सब्सक्राइब इसमें यह है कि अंग में oxygen को भी calculate कर करके बता सकता है कि आपमें Alexander की क्या मात्राज चल रही है इतना इसमें जो इसकी touch screen 3.5 है इसके एक इसमें features है true scene 3.5 इसमें आपको 24-7 heart rate Vai तो भी monitoring features available किया गया है यानि आपकी हाट वीट को भी track करके आपको बताएगा कि आपकी pulse किस हिसाब से चल रही है और क्या आपका heart rate monitor करता है अगर power backup की बात करो तो इसमें 91 mh की battery दिरी गई है जो एक दिंगी available यानि इसमें क्या हो USB की साथ आप चार्ज कर सकती यानि कि इसमें plug and play USB charging का supports भी दिया गया है और आपको बता दो यह एक बार चार्ज होने में करीव एक से डिर घंटा लेती है अगर एक बार फुल चार्ज हो तो इसमें साहिट आपको 9 से 10 दिनों का battery backup मिल सकता है हाला कि ऐसा company claim करती है अगर जनरली यूजर में दिखा जा तो साथ आठ साथ से आठ साथ से आठ साथ दिन का इसमें backup आपको मिल जाए इसके साथ इसमें notification पैनल भी दिया गया है यानि कि अगर आपके फोन में कोई notifications वगेरा आती तो भी आप इससे आसानी से read कर सकते हैं साथ के साथ इसमें एक assistance की तरह भी आप इसमें यूजर कर सकते हैं और यही सेम रेट से आप Huawei को official website से भी purchase कर सकते हैं तो अगर मैं अपने opinion की बात करूँ तो यह band 5 को काफी ज़्यादा competitor के रूप में टकर देते हैं यानि कि जो others company है जैसे me का band है band 4 band 5 उनको भी काफी आसानी काफी बेदरी तकर क्योंकि इसमें बहुत ही कुछ खास ऐसे unique features दिये गए हैं जैसे ब्लैड में oxygen 24-7 hot monitoring features यह सब अगर इन features को देखा जाए तो यह काफी अच्छा band fitness band है आपके लिए आप इसे definitely consider कर सकते हैं तो दोस्तों यह था इस band 5 के कुछ features और प्राइस अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को like कर देना और हां comments करके मुझे जरूर बताना क कि आपको इस huawei band 4 के features कैसे लगे अगर मैं अपने opinion की तरफ बढ़ू तो इसके तीन features मुझे का भी ज़्याद आच्छे लगए जैसे इसका USB plug and play charging दूसरा इसका blood oxygen monitoring तीसरा इसका एक watch faces वाला जिसमें आप customized watch faces लगा सकते हैं Huawei के official watch face से भी download करें इसमें आपको digital clock के साथ analog clock का भी watch faces यूज कर सकते हैं तो अगर यह तीन features की तरफ मैं बढ़ू तो मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत ही बेहतरीन यह fitness band हो सकता है है लग कि दोस्तों आप लोग को बताना मुझे comments करके जरूर बताना कि आप लोग को यह band fitness band कैसा लगा तो तो बस फिलाल आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही मुझे उमीद है कि आपको वीडियो जरूर पसंदा है अगर आपको वीडियो पसंदा तो प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देने और साथ साथ ही शेयर कर देना अगर आपका कोई सुझा हो या कोई स रहूंगा मिलता हूँ आपसे एक और ना इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक क्या बाबाए और आलवेज कीप स्माइलिंग